वेलकम टू माई चैनल एसके नोलिज क्लास दोस्तो आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा क्लास तेंत संस्क्रिट सब्जेक्टिव कोस्टन एंसर ठीक जो कि आपको इसी से पुझा जाएगा ठीक तो वीडियो को फूरा देखिएगा लास्ट तक क्योंकि इससे आपको मिलता जुलता सवाल मिलेगा ठीक ना देखिए फर्स नमर का कोर्ष्टन है दोस्तो कन्याय पती निन पाठ का संदेश अपने सब्दों में लिखे ठीक तो इसका उतर है दोस्तो पंडित कन्या सर्व स्रेष्ट गुन संपन बलवान से विभा करने का निरने लेती है वाड क का खोज में उत्तरंतर राजा हाथी कुत्ता पंडित तक का पीछा करती है किन्तु आंत में एक पंडित तरून ही उसे स्रेष्ट तर लगा और उससे ही कन्याने परिने किया इस घटना करम से सिक्षा मिलती है कि जो जिस सिल कूल का कुल का होता है वह उसे ही विभिन परिक्षनों के बाद सही लगता है ठीक चलिए नेस को चन ठेक तो वीडियो को लाइक ने कित लाइक कर दीजिये देखिए दुसरा कोश्चन है दूस्तो आपको ध्याउन से देखना है ठीक निए ताकि एक बार में ही याद हो जाए पाठ का पाँच वाक्ये में परिशे दे ठेक ते इसका उतर है दोस्तों वालमेकी ये रामायन के अध्याकांड की सर्ग संख्या 95 से संकिलित इस पाठ में चित्रकूट के निकट बहने वाली मंदा किनी नामक छोटी नदी का वर्नन है इस पाठ में आदी कभी बालमेकी की अब ये सैली तथा वर्नन चमता अभिवेक्त हुई है स्री राम सीता को मंदा की का वर्नन सुनाते हैं ठेक चलिए तीसरा कोस्टन लेलते हैं दोस्तों तीसरा कोस्टन है सत्य प्रियता पाठ के आधार पर विधान चंद्र के गुनों का वर्नन करे ठेक इसका उतर है दोस् वे पस्चिम बंगाल के मुखमंत्री हुए वे सत्य पिरिये थे अपना नुक्सान उठा कर भी वे सत्य का दामन नहीं छोड़ते थे परिक्षा में एक साल का नुक्सान उठा लिया किन्तु दुर घटना भरी बात नियाले में सही सही कहा इससे उनके उजिवल चरित्र का पता चलता है ठीक चलिए नेक्स सवाल लेते हैं दोस्तों चौथा कोस्चन है कि भारतिये संसकारों का परिचे देते इसका उतर है आईडवेद में चरक सहिता सोसुरुत सहिंता आदी सास्तराकार विश्व परसिद है खगोल विज्ञान में अरियभट वराह मिहीर परसिद है बौध्यन भार्दवाज गौतम विशिष्ट आदी रिशियों ने सास्तरों की रचना किये है परिनिक्रित वियाकरन विश्व परसिद है ठीक तो दोस्तों मेत में आपको कितना कितना सहता मिला है तो जरूर बनाने में ठेक चलिए पांचमा कोश्टन लेलते हैं निती सोलगा का पाठ के अनुसार कौन सा तीन बस्तु त्याज है इसका उत्तर है दोस्तों नरक का विभित त्याज बस्तु काम क्रोध एवं लोब है इसमें लिप्त रहने वाले का नास हो जाता है अपने को बचाने क लिए इन तीनों को जीवन से हटा देना चाहिए उनके विना ही जीवन पत पर सांती एवं सफलता पुर्वक चला जा सकता है चलिए नेक्स सवाल लेलते हैं छटा नमर है दोस्तों मध्य काल में भारतिय समाज में फैली कुरुतियों का वर्नन अपने सब्दों में करें इस विसमताओं छुवाचु धर्मिक अबंडर इस्तिरियों की और शिक्षा विद्वाओं की निंदनिये इस्तिती शिक्षा की संकिर्यता इत्यादी कुरुतियां समाज में ब्यव्यव्त थी ठीक चलिए सात्वा कुस्चन लेलते हैं दोस्तों सात्वा कुस्चन है आलस कथा पार्ट के आधार पर बताईए कि आलसी पुरुसों को किस ने और क्यों निकाला इसका कुस्चन जो हैं अब्जेक्टिव में भी आ सकता है इसलिए सब्जेक्टिव पर लिजेगा तो अब्जेक्टिव में भी आपको सहता मिलेगा देखिए उत्तर है आलसी चार पुरुस नहीं है क्या जो हमारे उपर गिला कपरा डाल दे चौथे ने कहा अरे वह चाल कितनी बाते बोल सकते हो चुप तो हो जाए ऐसा सुनकर न्यूक्त प्रोसों ने मान लिया यह चारो वास्तविक आलसी है उनके बाल पकर कर आग के वीश से बाहर खीच लिया चल यह नेक्स कोस्टन देखते हैं आठवा कोस्टन है राज सेखर ने पटना के संबन्द में क्या लिखा है इसका उत्तर है कवी राज सेखर ने काभिय मिमान सा नामक कवी शिक्षा परमुक अपने गरंध में सादर अस्मरन करते हुए लिखा है कि यहां वर्सो वर्स पानिनी पिंडल ब्याडी वारे रुचिता था पत जुवाली आदी से महान योगदान देकर ख्याती को पराप्त किया है ठीक चल यह नेक्स को सनले लेते हैं नो नमर का है पट है दोस्तों पतना में गांधी से तू नामक पूल जो एसिया का सबसे लंबी पूल संग्राहले उच्च नियाले सचिवाले गोलघर तरा मंडल जेवी कुधान मोर्य कालीक अबसेस महाबीर मंदिर तथा गुरू गोबिंदर सिंग का जन्व अस्थल गुरू द्वारा आद दस निमर कोश्चन भागवान बूध ने पतना के संब्द में क्या कहा था इसका उतर है दोस्तों भागवान बूध ने पतना के संब्द में कहा था कि यह गाउं भविस में महानगर होगा किन्तु आपसी जगरा आग लगी और बाढ़ के भाई से सदे पिरित हो रहे इसका उत्तर है अलस साला में आग लगने पर चार आलसी लोग भागने के वजाए आपस ने बादचित कर रहे थे एक ने कपरे से मुह ढख कर कहा अरे हला कैसा दुसरे ने कहा लगता है कि इस घर में आग लग गई है तिसरे ने कहा कोई भी ऐसा धार्मिक नहीं है जो इस समय पानी से भींगे वस्तरों से या चटाई से हमें लोगों को ढख दे चवथे ने कहा वाचाल कितनी बाते करोगे चलिए नेस कोश्चन देख लेते हैं बारा नमर का बार नमर का कोश्चन है निती सुलोक का पाठ के आधार पर नरा ध्धम की लक्षन लिखे दिसका उत्तर है बिना बोली परवेश करने वाला बिना पूछे बहुत बोलेने वा पहला ओविश्वासी बेक्ति नरा धं है, ऐसा नरा धं से शधा दूरी बना कर रखनी चाहिए, ऐसा बेक्ति धोखेवाज हो सकते हैं तेक सिले, नेक्सक्ष्व संदेखते हैं तेरे नमर का है दोस्तों,'बिश्व ओ सांति का क्या कारण है ? इसका उत्तर है दोस्तों विश्व ओसांती के परमुख दो कारण पहला है दुवेस और ओसाहिंस नूता है तदंदर जाती बाद धर्मबाद उक्त दो कारणों से पनपे हुए अन्य कारण माने जाज सकते हैं ओसांती प्रसरित करने में स्वर्थ परक राजनितियों को की महतपुर्ण भुमिका होती है चलिए चौदा नमर का कोस्चन देख लेते हैं कल्प गरंतों की परमुख रचनाकारों का नामुख उलेक करे इसका उत्तर है कल्प चित्रात्मक कर्मकांड गरंत है बधायन भार्दवज गोतम वसिष्ट आदी रिसी इनकी रचनाकार है चलिए पंदरा नमर का कोस्चन देख लेते हैं दोस्तों लास्ट कोस्चन है प्राचिन करंतों में पटना के कौन कौन से नाम मिलते हैं जिसका उत्तर है प्राचिन संस्कीत गरंतों में पुरानों में पटना का नाम पुस्प पूर कुसुम पूर पाया जाता है ठीक तो दोस्तों आज की वीडियों बस नहीं और भी आपको संस्कीत का अब्जेक्टिव सब्जेक्टिव कॉस्चन चाहिए तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं और हम उस पर वीडियो बना देंगे अभी तक चैनल को सस्क्राइब ने की हैं सस्क्राइब कर लिजिए और घंटी को दबा कर दीजिए